हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो गाईस आज की सोड़ों में हम आपको अताने वाले हैं कि ओपो मुबाइल में डिलिट हुए एप को कैसे वापस लाएं कैसे रिकवर करें 100% पुरूब के साथ तो गाईस अगर आप चनल पर पहली बार आए हैं तूडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है चले प्ले स्टोर को ओपन करते हैं open करने के बाद गाईस आपको, उपर की साइड यहाँ पर profile पर click करना है, यहाँ पर जैसे click करेंगे, तो यहाँ पर manage apps and device वाला एक option मिलेगा, इस option पर आपको click कर देना है, देखें मैंने click कर दिया, click करने के बाद यहाँ पर, देखें update अविलेवल का एक option है, अगर यहाँ पर वापस लाने के लिए यहाँ पर आपको manage का एक option मिलेगा इस manage ओले option पर click करना है तो चलिए हम click करते हैं manage पर जैसे click करेंगे देखे जो install आप रहेंगे जो आपके phone में रहेंगे वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे अब जो install नहीं हो जो delete हो चुके हैं उन्हें कैसे आप पा जाएंगे तो यहाँ पर जितने भी आप आपने delete कर दिये रहेंगे सब यहाँ पर मिल जाएंगे जो भी play store का आप रहेगा सब यहाँ पर मिल जाएगा आप यहाँ से देख सकते हैं आप सभी को अगर यहाँ से हटाना चाते हैं तो यहाँ पर mark लगाएंगे देखिए इस तो यह mark लग जाएगा फिर आप अगर delete पे click कर देंगे यहाँ पर cut पे click कर देंगे तो आपके यहाँ से यह हट जाएगा अगर आप सभी को एक बार में install करना चाहते हैं तो सभी पे mark लगा कर आप इस देखिए download icon पे click कर देंगे तो सभी install होना start हो जाएगे और guys मैं आपको बता दूँ आप चाहें तो देखिए फिट से manage में आकर दिखाता हूँ आपको install not installed यहाँ से जो मन उस आपको आप install कर सकते हैं गलती से अगर आपको नहीं पता कौन सा आप हमने install किया था और उट delete हो गया है तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं फिर आप install करने subscribe नहीं रहेगा तो फिर आप आपको याद करना पड़ेगा यहाँ पर कर रहेगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने जो अमारे phone से delete हो चुका था यहाँ पर install कर रहा हूँ खाफी आसान है आप भी कर सकते हैं तो उमिद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आयोगी तो